हेलो दोस्तों, मैं योगेंद्र कुमार, जैसे आप जानते हैं, मैं अपने बारे में बताऊं तो मैं आई I T B H U से ग्रेजुएट हूं और UPPSC 2021 भी मैंने क्वालिफाइड किया है एज ए एक्साइज इंस्पेक्टर। लेकिन आज जो हम बात करेंगे वो G S four, G S four जो पेपर है उसकी बात करेंगे। आपको पता है कि लगभग इस वीक प्रीलिम्स का जो रिजल्ट है वो भी आ जाएगा। तो होता क्या है कि हम जब प्रीलिम्स की तैयारी करते हैं यूपीपीसीएस में, तो हम केवल प्रीलिम्स की तैयारी करते हैं, केवल जो हमारा जो मेंस का है उसको ज़्यादा भूल जाते हैं। और सबसे ज़्यादा भूला हुआ जो प्रीलिम्स में जो सबसे ज़्यादा टॉपिक होता है वो ethics paper, कोई नहीं पढ़ता है। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि आपका जो फाइनल लिस्ट होता है, जो हमारा पीडीएफ में जो नाम आता है, वो हमारे मेंस के रिटन प्रैक्टिस पर डिपेंड करता है। आप देखो जी एस फोर पेपर का भी जो वेटेज है वो लोग 200 मार्क्स का बहुत बड़ा वेटेज है, तो हमें 200 मार्क्स हो। तो आज की जो हम बात करते हैं कि gs paper जो 4 है उसको 40 पेज में हम कैसे कवर करें, और उसमें ही बहुत अच्छे खासे मार्क्स लिया जा सकते हैं। लगभग आप देखो कुछ लोगों के 110, 120 तक भी मार्क्स आते हैं लोगों के सही से। तो कैसे कवर करें, तो आज हम उसी की बात करेंगे, बहुत अच्छे से बात करेंगे। तो कैसे पूरा करें जी एस फोर पेपर 40 पेज में। तो सबसे बड़ी बात यह है कि जी एस फोर पेपर जो ethics है, और ethics paper इसलिए जोड़ा गया है कि आप जो एक अच्छे इंसान बने। सच बताएं, आप अच्छे इंसान नहीं और एक आप आई ऑफिसर बन जाते हैं तो आप सोसाइटी के लिए कहते हैं ना हेल्पफुल होने की जगह आप एक खतरनाक इंसान बन जाएंगे, बहुत गंदी सोसाइटी हो जाएगी। तो ethics पढ़ना बहुत अच्छा, बहुत अमेजिंग है। मैं मुझे बताऊं, मैं जब पहली बार पढ़ा था मुझे बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग लग रहा था। तो कैसे चलो स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो किसी भी एग्ज़ाम को निकालने के लिए होता क्या है कि उस एग्ज़ाम के डेटा पर रिसर्च करो, उसके सिलेबस को जानो। सिलेबस जानना बहुत नेसेसरी है। आप सिलेबस जान लो तो आपका 50% काम हो जाता है, वो पता चल जाता है कि यार इस एग्जाम में आएगा क्या। तो जी एस फोर में हम देखते हैं कि उसका सिलेबस पहले देख लेते हैं क्या क्या है। जैसे पहला देखोगे सिलेबस क्या है, कि पहला जो हमारा पॉइंट है वो ये है कि ethics एंड ह्यूमन इंटरफेरेंस। अब ethics होता क्या है, अब जो जो है इसेंस क्या है, डिटर्मिनेंट्स क्या है, consequences of ethics in human domain, क्या एक्शन, कोई एक्शन लेता है तो ethics क्यों इंपॉर्टेंस होता है, बहुत सी चीज़ें होती हैं। तो आपको करना क्या है कि इस पूरे सिलेबस को एक बार देखो, सरसरी निगाह से देखो, ज़्यादा नहीं है। पहले में ethics है, फिर देखो हम कैसे notes बनाएंगे ये भी हम बात करेंगे। दूसरा देखोगे आप एटीट्यूड, आप एटीट्यूड की डेफिनेशन आप, अ, सर्च कर सकते हो अच्छे से, अ, notes बनाना तो बताते हैं आप एटीट्यूड क्या होता है, एटीट्यूड कंटेंट क्या है, स्ट्रक्चर क्या होता है एटीट्यूड का, और देखोगे फंक्शन क्या होता है। कोई जो एटीट्यूड किसी पर्सन, हर पर्सन का एक एटीट्यूड होता है, तो उसका फंक्शन क्या होता है एटीट्यूड का, क्या हमारी ज़िंदगी में एटीट्यूड का यूटिलाइज, और इसी पर क्वेश्चंस बनते हैं, बहुत बेसिक। दूसरा पॉइंट एटीट्यूड हो गया। आप थर्ड पॉइंट की बात करो तो aptitude and foundational values. Aptitude क्या होता है, बेसिक डेफिनेशन इसकी आपको पता होना चाहिए। आप देखो इमोशनल इंटेलिजेंस, आपने देखा होगा कि किसी पर्सन को सक्सेसफुल होने के लिए किसी भी एरिया में आप एंटरप्रेन्योरशिप की बात करें, बिजनेस की बात करें या आप आ, किसी एग्जाम की बात करें, तो उसमें भी इमोशनल इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा मायने रखता है। जिन लोगों का इमोशनल इंटेलिजेंस अच्छा नहीं होता, आपने देखा होगा बाहर निकले मम्मी पापा की याद आ गई कि नहीं मम्मी मुझे याद आ रही है, और पढ़ाई छोड़ के घर भाग जाते हैं। तो ये भी बहुत नेसेसरी, तो हर चीज़ बहुत अच्छा इसमें आप देखो सिलेबस बहुत इंटरेस्टिंग है। आप देखो emotional contribution of moral thinkers, आप मोरल थिंकर्स तो आपने स्टोरी सुनी होगी, महात्मा गांधी हो गए, विवेकानंद हो गए, तो ये जो सभी जित-, जितने हमारे महान पुरुष हैं इनके बारे में पढ़ा होगा, तो उनकी अच्छी अच्छी बातें क्या हैं वो हमें याद रखना है। दूसरा अपने पब्लिक सिविल सर्विसेज वैल्यूज, कोई सिविल सर्वेंट बनता है उसकी क्या क्या वैल्यूज़ होनी चाहिए, वो भी बहुत सिंपल है। लॉज क्या होते हैं, रूल्स क्या होते हैं, आपने देखा हो इथिकल कंसर्न्स क्या होते हैं, तो बेसिक बेसिक चीज़ें हैं। और देखोगे लास्ट में प्रोविटी इन गवर्नेंस, प्रोविटी क्या होती है इसको भी आपकी डेफिनेशन पता होना चाहिए। फिर आप देखो ट्रांसपेरेंसी क्या होती है, कोड्स ऑफ ethics क्या होता है, right to information code ethic act है वो पता होना चाहिए, सिटीजन चार्टर तो ये आता ही है, इसको आपको पता होना चाहिए। और देखो वर्क कल्चर, आपने देखा होगा कहीं पर भी जाते हैं एक वर्क कल्चर, वर्क कल्चर के बाद प्राइवेट सेक्टर में बहुत ज़्यादा बात की जाए, सरकारी में तो उतना नहीं करते हैं, वो तो बोलते हैं कि सरकारी को तो ऐसे ही मान लेते हैं कि अरे वहाँ का तो वर्क कल्चर बहुत चला है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में लोग कोशिश करते हैं कि अच्छे से अच्छा कल्चर बनाया जाए जिससे प्रोडक्टिविटी बढ़े। तो बेसिक बेसिक जो चीज़ें हैं, सर्विस डिलीवरी क्या होती है, यूटिलाइजेशन ऑफ पब्लिक फंड्स हो गए, ये बहुत सी चीज़ें हैं तो उसमें हम कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारी अभी तक हमारा सिलेबस था, आप समझ सकते हो जो हमने सिलेबस देखा सेवन पॉइंट्स हैं, और कोई चाहे तो इन सेवन पॉइंट्स को जो भी है एक एक वर्ड्स को सर्च करके गूगल करके, या एक बुक है, जैसे मैं बुक बताऊं जो मैं बुक रेफर करूंगा डी के बालाजी, बहुत वंडरफुल बुक है। आप उस बुक को लगभग पंद्रह दिन में ख़त्म कर सकते हो, पंद्रह दिन में नोट्स बना के दो सौ मार्क्स आप ला सकते हैं, बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हैं आप। तो सबसे पहली तो बात मैं अपने नोट्स बताता हूँ कि कैसे मैंने उन नोट्स को कैसे कवर किया, कैसे आप बना सकते हो नोट्स और कैसे अच्छे मार्क्स ला सकते हो, ठीक है। दूसरी बात है, बस मैं कुछ लोगों की मुझे शिकायत रहती है, पिछली वीडियो में ये था कि जो हिंदी मीडियम वाले दोस्त थे हमारे, ये बोल रहे थे कि हिंदी मीडियम में, मैं बताऊँ मेरा तो इंग्लिश मीडियम है, लेकिन अगली जो हम आ, कोई भी वीडियो बनाऊंगा तो हम उसमें कोशिश करेंगे कि एक तरफ इंग्लिश में रहेगा और एक तरफ हिंदी में ही रहेगा, क्योंकि हिंदी में मुझे टाइप करना थोड़ा मुश्किल भी हो जाता है। तो कोशिश अगली बार होगा कि हिंदी में भी करें, लेकिन यह है कि हिंदी वाले को भी इतनी इंग्लिश आती है कि पढ़ सकता है क्या क्या आ रहा है। और लेकिन आपको जैसे पढ़ना है इसके बारे में, ethics के बारे में, तो डी के बालाजी की हिंदी में भी बहुत अच्छी बुक है, उसको आप पढ़ें तो उसको आप कवर कर सकते हो। आज हमारा जो मेन पर्पज है कि आप चालीस पेज में कैसे आप नोट्स बनाएं, तो चलिए हम बात करते हैं। तो दे, आप देखते हैं जैसे मैंने कैसे नोट्स बनाए। पहला ही जो हमारा पॉइंट था, पहला जो उसमें क्या था, ethics एंड इंटरफेस, यही था ना। तो देखो मैंने ethics का कैसे पहले ethics को मैंने डिफाइन किया है, आपको दिख रहा होगा कि ethics, ethics are the set of standards That society places on the members to guide the behavior actions. It will help us choose and differentiate between right and wrong, good and bad. तो ethics क्या होता है कि वो स्टैंडर्ड्स होते हैं जो सोसाइटी ने हम पर लगाए और उससे हमें ये पता चलता है कि क्या गलत है और क्या सही है। एक बेसिक डेफिनेशन आप यहाँ से बना सकते हो कि ethics की डेफिनेशन क्या है। मान लो जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो ऐसा लिख लें कि हमें यही लिख के आना है, और हिंदी मीडियम वाले उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके ethics की एक डेफिनेशन होनी चाहिए। या जैसे ethics की, अब ethics की डेफिनेशन हिंदी में ट्रांसलेट कर लो कि सोसाइटी के बनाए गए ऐसे नियम जिससे ये पता हम कर सकें कि गलत क्या है और सही क्या है, उसको हम ethics बोलते हैं। ऐसे हम डिफाइन कर सकते हैं। तो ऐसे बना सकते हो। तो देखो मैंने ethics की बहुत अच्छी सी डेफिनेशन मैंने अपने नोट्स हैं, ये मैंने कुछ कुछ नोट्स का आपके सामने मैंने क्या किया, स्क्रीनशॉट लेके लेके आया हूँ। तो आप ऐसे नोट्स बनाना है। और मैं सच बताऊँ, मैं इस का पेपर का कोई मुझे टेंशन नहीं रहती थी। मैं उस पेपर को देने के लिए अभी भी दूंगा, नेक्स्ट दूंगा, तो मुझे बस क्या होता है, दो दिन पहले पढ़ता था, रिवीजन हो जाता, मुझे समझ में आ जाता कि मेरा ethics बहुत अच्छा है, मैं कर लूँगा आराम। उसके नोट्स बने हुए हैं। और सच बता, जो पर्सन नोट्स बना लेते हैं, किसी भी जी एस वन के भी आपके होने चाहिए, जी एस टू के भी होने चाहिए, जी एस थ्री के भी होने चाहिए, जी एस फोर के भी होने चाहिए। लेकिन लोग करते क्या है, कुछ लोग अपने दिल पर ले लेते हैं। क्या दिल पर लेते हैं, जैसे मैं एक स्टोरी सुनाता हूँ आपको। होता क्या है कि जैसे मान लीजिए एक पर्सन है, कोई रुपए कमाने गया अमेरिका, और उस जितनी मेहनत में यहाँ पर एक रुपए कमा सकता है उतनी मेहनत में वो अमेरिका कमा रहा है एक रुपए। अब बताओ समझदार इंसान होगा तो वो क्या करेगा, यहीं कमा लेगा ना एक रुपए, वहाँ जाने की क्या ज़रूरत है। लेकिन लोग क्या होते हैं, लोग क्या सरल चीज़ें उनके मार्क्स नहीं खींच पाते हैं। भाई ethics बहुत ऐसा पेपर है, इसमें बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं, लेकिन कोई केयर नहीं करता है। आपने प्रीलिम्स में भी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कठिन क्वेश्चन होगा लोग उसके पीछे पड़ जाएंगे, निकालना है निकालना है। भाई दिल पर नहीं लेना है, यहाँ पर इमोशनल इंटेलिजेंस दिखाना है कि हमें जो सरल क्वेश्चन हैं, जो सरल चीज़ें हैं, उनके मार्क्स लेना है। कहीं से सरल का भी क्वेश्चन आपका हो जाता है उसका मार्क्स एक, और जो कठिन का है उसका भी एक मार्क्स बराबर होते हैं, दोनों की वैल्यू बराबर है। ऐसा नहीं कि कठिन मार्क्स क्वेश्चन हमने किया भाई एग्जामिनर बोलेगा अरे भाई इसने इतना कठिन क्वेश्चन कर दिया, इसको चलो एक की जगह दो मार्क्स दे, ऐसा नहीं होता है। तो हमें जो सरल सरल चीज़ें उनको बहुत अच्छे से, यही समझदारी हमारी, आपका कंपटीशन बहुत आधा हो जाता है, थोड़ा आप दिमाग लगा लोगे तो। तो ऐसे करके आपको नोट्स बनानी है, बहुत सिंपल है ये जी एस फोर, आप थोड़ी सी मेहनत में बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, हमारा ये कहने का मतलब है, ठीक है। तो ethics को मैंने ऐसे डिफाइन किया, ठीक है। आगे जैसे करोगे कि essence of ethics and human action, देखो मैंने एक एक पॉइंट को उठाया था, आप देखोगे सिलेबस को, पहला उसमें क्या था, ethics क्या था, फिर उसमें क्या एसेंस। तो essence of ethics in human action. अब एसेंस क्या होता है कि किसी पर्सन के बारे में ethics को जानना है कि ethics होता क्या है, तो उसका ethics तीन चीज़ों से दिखाई देता है कि वो सोचता क्या है, और वो करता क्या है, और उसका बिहेवियर क्या है। तीनों को मैंने देखा, एसेंस ऑफ ethics ऐसे डायग्राम बना दो, कितना अच्छा लगेगा आप बताओ। तो ऐसे नोट्स बना दें जैसे मैंने कहा essence of ethics in human action implies that observance of standards of good versus versus bad in the thought, conduct and behaviour. तो ये चीज़ें आपकी अच्छी होंगी, आपका थॉट भी अच्छा होगा, आपका बिहेवियर भी अच्छा होगा, आपका कंडक्ट भी अच्छा होगा, तो आप समझ लो एक आप इथिकल इंसान हैं। तो ऐसे करके आप डिफाइन कर सकते हो। तो बहुत बेसिक डेफिनेशन है, ऐसे हम कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो मैंने कैसे कैसे इसका किया है, एक्शन बीकम इथिकल। फिर मैंने इसका नोट, notes बनाया कि कोई एक्शन है कैसे डिफाइन करोगे कि वो इथिकल है या नहीं है। तो सबसे पहले क्या है कि is mandate by nature, nature के द्वारा वो मैंडेट है कि होना नेसेसरी, तो वो इथिकल है। Is approved by society, society approve कर देती है। अब मान लो नेचर के द्वारा मान लो कुछ ऐसे काम होते हैं कि नेचर तो अप्रूव करता है कि कर लो, लेकिन सोसाइटी उसको अप्रूव्ड नहीं करती, तो वो इथिकल नहीं माना जाए। तो पहला नेचर से मैंडेट होना चाहिए, दूसरा अप्रूव्ड बाय सोसाइटी होना चाहिए, और does not cause harm to anyone else, और किसी को वो हार्म नहीं करना चाहिए तो इथिकल। लेकिन वो हार्म नहीं कर रहा है वो शॉर्ट टर्म में नहीं, और वो जो हार्म कर रहा है वो लॉन्ग टर्म में भी नहीं होना चाहिए, लॉन्ग रन। ऐसा नहीं कि हमने ऐसा किया हम कि अभी तो हार्म नहीं कर रहा है, कि देखा किसी के घर में हमने बॉम्ब रख दिया अभी जो नहीं फट रहा है, देखा एक दिन तक और टाइम लगा दिया, एक महीने बाद फट गया, तो भाई इथिकल एक्शन नहीं है। लॉन्ग टर्म में भी आप सोचो कि कोई गलत काम तो नहीं हो रहा है, तो इथिकल एक्शन ये मानते हो आप, ऐसे लिख सकते हो। तो जितना आप अच्छा आंसर लिखोगे वो तभी लिख पाओगे जब हम पहले से प्रैक्टिस करेंगे, जब आपके notes होंगे। आपके notes अच्छे नहीं बने हैं तो आप अच्छा नहीं लिख पाओगे, ठीक है। तो ऐसे हमने ethics का ये कर दिया। इसके बाद देखो वो डिटर्मिनेंट्स उसमें था कि determinants of ethics in human action, कि जो ethics किसी पर्सन का होता है उसका डिटरमिनेंट कौन, कौन उसको डिटरमाइन करने वाला है, मीन्स क्या किसी पर्सन के अंदर जो ethics है वो कैसे बनता है। हम हिंदी में बात करें कैसे ethics आता है, तो ethics कैसे आता है उसका सिंपल ये है कि जो भी determinant is factor that cause ethics in human action, वो ऐसे फैक्टर होते हैं, वो ऐसे गुण होते हैं, अ, जो किसी पर्सन में, अ, ethics लाते हैं। वो क्या क्या हैं, पहली तो उसकी पर्सनालिटी होती है जो ethics को, दूसरा उसकी फैमिली कैसे उसको सिखाती है कुछ चीज़ें। फैमिली के साथ हम ज़्यादातर टाइम व्यतीत करते हैं ना, फैमिली आपके अच्छे गुण सिखाएगी तो आपके अच्छे गुण आएंगे, खराब गुण सिखाएगी। बहुत से आपने देखा कुछ फैमिली में क्या होता है, चोरी करना उनका एक वो माना जाता है कि ठीक है बस पैसा कमा के लाओ, तो बच्चा भी चोरी करना सीख जाता है। लेकिन कुछ फैमिली ये सिखाती नहीं कि गलत नहीं काम करना है, गलत नहीं बोलना है, हमेशा सत्य बोलना है, तो बच्चे में भी वैसे गुण आ जाते हैं। तो कहना है फैमिली भी आपके ethics को करता है। पीयर ग्रुप, आप जैसे दोस्तों के साथ रह रहे हो उन दोस्तों का भी आप पर असर पड़ता है। आपके अच्छे दोस्त हैं तो आप अच्छे काम करोगे, जैसा भी संगति में रहेगा। और कुछ आप देखो एक ह्यूमन की टेंडेंसी होती है, लोग क्या करता है कि जो उसको काम अच्छा लगता है और उसको प्रूव करने के लिए वो उसको प्रूव करना स्टार्ट कर, बेशक गलत काम है। जैसे मान लीजिए मैं ये नहीं बोल रहा कि मैं, अ, सिगरेट पीना गलत है, मेरा उसमें मानना भी नहीं है, मैं बोलता भी नहीं, मेरे दोस्त पीते, बहुत से लोग पीते, लेकिन ये देखोगे कि सिगरेट पीना हेल्थ के लिए ख़राब है, सबको पता है, पीने वालों को भी पता है, लेकिन वो उसको प्रूव करने के लिए कि भाई क्यों पीना चाहिए प्रूव कर देगा। तो हर पर्सन को रहता है। तो जैसे आप संगति में रहते हो वैसी आपकी चीज़ें हैबिट बनती हैं, भाई आपका थॉट प्रोसेस बनता है। दूसरा क्या है, एपिसोडिक इवेंट्स।
आपका जो इथिकल एक्शन है वो ऐसी इवेंट्स पर भी डिपेंड कर जाता है जो आपकी लाइफ में हुई हैं। जैसे मान लीजिए किसी के घर में मान लो बहुत ज़्यादा गरीबी है और वो देख रहा है अपने मम्मी पापा को गरीबी में खाना हम सही से नहीं खा पा रहे हैं, तो वो उसके अंदर एक ये हो जाएगा पुअर की तरफ उसकी एक्शन ये रहेगी, कहीं भी पुअर के देखो उसकी हेल्प करेगा, क्योंकि वो अपने को फील कर पाएगा, वो उसके साथ ऐसी इवेंट्स हुई हैं। आपने देखा होगा जो पुअर लोग होते हैं वो अमीर बनते हैं, वो बाद में देखा होगा गरीब लोगों को बहुत केयर करते हैं, अमीर भी लोग को थोड़ा करते हैं जब बुक्स पढ़ पढ़ के थोड़ा अपने को आ, सोच लेते हैं कि नहीं यार गरीबी में कितनी कंडीशंस खराब होती हैं। तो वो होता है कि एपिसोड इवेंट्स भी हमारे ethics को डिफाइन करते हैं, हमें सिखाते हैं कि नहीं यार कैसे सोचना है, क्या हुआ है, तो वो चीज़ें होती हैं, ठीक है। सिचुएशंस, कुछ सिचुएशंस भी होती हैं। अब जैसे मान लीजिए हम कहीं आ, हमें चोरों ने पकड़ लिया और चोर देके मुझे मारने जा रहा है, तो अब इथिकल एक्शन क्या आएगी कि यार मैं इसको मारूं या छोड़ूं, तो भाई अपनी जान की बात आ गई ना, तो वहाँ मारना उस पर्सन को इथिकल है किसी टर्म में। क्यों? क्योंकि आप अपनी जान बचाना सबसे पहला काम है। तो कभी-कभी आपकी सिचुएशन भी डिफाइन करते हैं कि क्या इथिकल है और क्या नहीं इथिकल है। तो बहुत एक कहते हैं ना, बहुत ही एकदम ऐसा स्ट्रिक्ट रूल नहीं है, वो डिपेंड करता है सिचुएशंस पर भी, ठीक है। फिर प्रोफेशनल कोड, कि कभी-कभी इथिकल एक्शन आपकी प्रोफेशनल कोड है कि हम किसी, हम मान लीजिए किसी प्राइवेट सेक्टर में जाते हैं तो उनके कुछ इथिकल कोड होते हैं कि भाई ये काम करना है, सुबह दस बजे आना है, मान लो दस बजे के बाद आते हो तो इथिकल नहीं है, या दस बजे के पहले, तो वो कोड बन जाते हैं, तो वो भी हमारे ethics को, तो ये कई डिटर्मिनेंट्स होते हैं जहाँ से हमारी इथिकल लाइफ डिफाइन करती है, ठीक है। तो अब मैं ये समझाना चाहता हूँ कि मैंने अपने नोट्स को एक एक पॉइंट को उठा के और कैसे कैसे बनाया था, determinants of ethics in human action, सबको अच्छे से बनाया था, आप देख सकते हो, ठीक है। आप देखोगे फिर ethics in public and private life एक पॉइंट था, मैं उसमें आप देखो पूरी की पूरी लाइन थी, आप सिलेबस में जाओगे तो ये लाइन आपको दिखेगी, ethics in public and private life, और ये डी के बालाजी में बहुत अच्छे से लिखा है, सच बताऊं तो। आप बुक को देखो, फिर ethics मैंने बस उसका शॉर्ट्स नोट्स बना लिया था। बुक का मतलब ये नहीं कि पूरी बुक उतार दो, ऐसा कर दो कि मैंने देखो चालीस से पचास पेज में कवर कर दिया था पूरा। आ, आप देखोगे इसकी बात करें ethics की, तो वो हो सकता है कि वो जल्दी आपके सामने जल्दी जल्दी हम पूरा स्लाइड्स के फॉर्म में बना के फिर आपको बताते हैं, ठीक है। Ethics इन पब्लिक लाइफ, अब पब्लिक लाइफ में ethics कैसे आप दिखा सकते हो, पब्लिक लाइफ में क्या क्या दिखाएंगे, जो इथिकल वैल्यूज होती हैं, पब्लिक इथिकल वैल्यूज, वो आपकी इंटीग्रिटी होती है कि सोसाइटी में आप जो काम कर रहे हो वो कितनी इंटीग्रिटी के साथ कर रहे हो। इम्पार्शियलिटी, ऐसा तो नहीं किसी के साथ पार्शियल आप बिहेवियर कर रहे हैं, इम्पार्शियलिटी के साथ काम करना चाहिए। सेल्फलेसनेस क्या होनी चाहिए, मीन्स स्वार्थी नहीं होना चाहिए इंसान को, दूसरों की सेवा करनी चाहिए। और दूसरा क्या, ट्रांसपेरेंसी के साथ काम। तो ये पब्लिक वैल्यूज हैं। कोई भी एक ऑफिसर बनता है, एक गवर्नमेंट ऑफिसर होता है, मान लो आप यूपीपीसीएस निकाल के एसडीएम बन जाए, तो आपकी जो ethics हैं पब्लिक में वो कौन कौन सी वैल्यू से डिफाइन होंगे, वो आपकी इनसे डिफाइन होंगी। इंटीग्रिटी हो गई, इम्पार्शियलिटी हो गई, सेल्फनेस हो गई, ट्रांसपेरेंसी हो गई, और भी जोड़ सकते हो ऑनेस्टी हो गई, ठीक है, काइंडनेस हो गई। तो ये आपकी किसको डिफाइन करेंगे, आपकी इसको डिफाइन करेंगे कि आपकी पब्लिक इथिकल वैल्यूज क्या क्या हैं। और भी जो मीन्स आप सोचते रहो, अच्छी चीज़ जितनी चीज़ें लिख सकते हो उतनी अच्छे आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है।
ये आपके हो गए। दूसरा क्या, ethics इन प्राइवेट लाइफ, ये भी एक पॉइंट था, देखो मैंने इसको भी बनाया आपके सामने। अब ethics इन प्राइवेट लाइफ, कि प्राइवेट लाइफ में ethics क्या होनी चाहिए। जब आप घर में जाते हो तो आपको पूरा सोसाइटी नहीं देख रहा है, आप प्राइवेट होते हो, खुल के बातें करते हो, आपकी वाइफ आपके साथ होती है, आपके बच्चे आपके साथ होते हैं, तो वो प्राइवेट है। अब प्राइवेट लाइफ में क्या क्या होना चाहिए, ethics इन प्राइवेट लाइफ। जब प्राइवेट लाइफ में तो relationship with wife, dealing with self, self से जब बात करते हो तो ये भी एक प्राइवेट लाइफ आपकी कैसे करते हो, relationship with friends, relationship with children, तो मीन्स ये भी चीज़ें होनी चाहिए। आप जब किसी से आप रिलेशनशिप तो एक, एक लॉयल, तो इसमें जो क्वालिटीज़ होनी चाहिए वो कौन कौन सी है, प्राइवेट ethics वैल्यूज जो मैंने यहाँ पर लिखा है, ट्रस्ट एंड लव होना चाहिए, लॉयल्टी होनी चाहिए कि किसी से आप दोस्ती मार रहे हैं तो एक लॉयल्टी के साथ, ये नहीं कि यार हमारे दोस्त को कुछ काम पड़ा हम उसको सपोर्ट ही नहीं कर रहे हैं, देखेंगे भाई ऐसा दोस्त क्या है जो किसी काम का नहीं। और सच बताऊं, आप अच्छे दोस्त रखना बहुत नेसेसरी है ज़िंदगी में। बहुत से ऐसे दोस्त होते हैं आपको कभी सक्सेस नहीं मिलता है, फेलियर्स, आप देखो बहुत से लोगों की स्टोरीज ऐसा होता है कि लोगों का नहीं निकल रहा है, प्रीलिम्स मेंस, बेचारे एकदम डिप्रेशन जैसी सिचुएशन आती है, तब आपके दोस्त काम आते हैं। एक दोस्त की कॉल आती है, बोलता है नहीं भाई हो जाएगा, वो कहता है एक उसकी कॉल आपकी ज़िंदगी को बदल देता है, ऐसा होता है। तो दोस्त, अच्छे दोस्त भी बनाना बहुत नेसेसरी है। तो उन, और लेकिन आप तो चलो ठीक है कि दोस्त आपकी हेल्प कर रहे हैं, लेकिन आप किसी की हेल्प कर पा रहे हो, ये भी तो बहुत बड़ा क्वेश्चन है ना। मैं बताऊँ, मैं तो लकी था कि मेरे भी लाइफ में बहुत सी प्रॉब्लम्स आई, लेकिन दोस्तों ने मुझे हेल्प किया। लेकिन मैं कभी यही सोचता हूँ कि यार मेरा भी, फिर मैंने यही सीखा कि कोई पर कोई भी मेरा दोस्त किसी भी प्रॉब्लम में, इमोशनल स्ट्रेस में हो या फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स में हो, किसी भी प्रॉब्लम्स में हो, आप जितनी हेल्प कर पाते हो करो। लॉयल्टी आपको दिखानी है, ठीक है। ट्रुथफुलनेस आपकी होनी चाहिए, काइंडनेस होनी चाहिए, एम्पैथी होनी चाहिए। ये आपकी क्या है, ये प्राइवेट ethics वैल्यूज हैं, ठीक है। देखो मैंने अच्छे, फिर क्या है बहुत, फिर इन्होंने एक, एक यहाँ पर एक बहुत अच्छा कोटेशन था, मैं वो भी लिख लेता। देखो क्या है, practising ethics in private life is like a net practice. जो नेट प्रैक्टिस करते हैं ना क्रिकेट का, while practising ethics in public life is like a real cricket match. कहने का मतलब ये है कि जो हम नेट प्रैक्टिस कर रहे हैं ना, वो आपकी प्राइवेट वैल्यूज़ हैं, प्राइवेट ethics वैल्यूज़ हैं, और जो रियल में क्रिकेट खे-, खेल रहे हैं वो आपके क्या है, पब्लिक इथिकल वैल्यूज़ हैं। तो समझाना ये चाहते हैं कि आप कितने अच्छे इंसान बनते हो, वो आप जो एक अच्छा इंसान होगा और जैसे बाहर होगा वैसे अंदर भी होता है। आप ऐसा नहीं कि मैं, मैं बाहर बहुत अच्छा बनने की कोशिश करता हूँ लेकिन रियलिटी में अंदर से कुछ गलत काम करते हो, कहने का मतलब आपकी इंटीग्रिटी नहीं है आपके पास। ऐसी स्टोरी पढ़ोगे, जब इथिकल बुक पढ़ोगे तो उसमें बहुत अच्छी अच्छी बातें हैं। ऐसे लाल बहादुर शास्त्री की एक बहुत अच्छी स्टोरी थी कि उनकी जब देखा कि उनकी वाइफ ने उन्हें रुपए ला के दिए कि ये मैंने रुपए दस रुपए बचा लिए, तो लाल बहादुर शास्त्री अपनी पत्नी से पूछते हैं ये दस रुपये कहाँ से बचाए, तो बोले जो हमारी पेंशन आती है ना कि एक जो प्राइम मिनिस्टर होनी चाहिए उसकी वाइफ को भी पेंशन मिलती है। तो बोले कहाँ से मिला कि वो पेंशन से मैंने रुपए बचा लिए। तो बोले नहीं ऐसा नहीं हो। अगली बार उन्होंने एप्लीकेशन लिख के दिया कि ये दस रुपये कम किया जाए। बताओ कितना एथिकल इंसान, अभी तो भाई बच जाए तो बोलेगा और कोश-, कोशिश की जाए बचाने की। तो कहने का मतलब है कि आपकी इंटीग्रिटी कितनी अच्छी है वो आपको एक एथिकल इंसान बचाती है। ऐसी और भी थे एक, उनका मैं नाम बोल रहा हूँ कि जब वो पढ़ाई करते थे अपनी बुक्स तो क्या करते थे कि जो गवर्नमेंट की जो कैंडल्स मिलती थी वो यूज नहीं करते थे। जब अपने लिए बुक पढ़ते थे तो अपनी कैंडल्स यूज करते थे, और जब गवर्नमेंट की फाइल्स यूज करते थे तो गवर्नमेंट की कैंडल्स यूज करते थे। तो ये इंटीग्रिटी देखते कोई नहीं देखने वाला। तो इंटीग्रिटी वही होती है कि आप, आपको कोई नहीं देख रहा है लेकिन आप अच्छे काम किए जा रहे हो, किए जा रहे हो। इसका बहुत अच्छा मैं एग्जांपल आपको समझा सकता हूँ, आगे चल के अब हो सकता आएगा वो एग्जांपल। तो practising ethics in private life is like a net practice, while practising ethics in public life is like a real cricket match. अच्छी लाइन है, लिख लो इसको, ठीक है। तो पर्सन्स का जो ओरिएंटेशन एंड एटीट्यूड है towards ethics get tested only in private life. ये कहना चाहते हैं किसी पर्सन को आपको जानना है सच में कि वो कितना एथिकल इंसान है, उसकी प्राइवेट लाइफ चेक करिए, उसकी पत्नी से बात कीजिए, उस, उनके बच्चों से बात कीजिए, उसके दोस्तों से बात करिए, वो आपको बता देंगे। ये, ये कहना चाह रहा है लास्ट इंसान, ठीक है। दूसरा क्या है कि लेसन्स एंड टीचिंग्स एक था हेडिंग, जैसे आपने देखा होगा कि क्या क्या lessons and teachings from the lives of great leaders, जो हमारे महान नेता थे या जो संत थे, लीडर्स थे, रिफॉर्मर्स थे, एडमिनिस्ट्रेटर्स थे, उनकी क्या क्या वैल्यूज होनी चाहिए, इनकी लिस्ट बना लो। और हर बार क्वेश्चंस आते हैं। देखिए अभी देखोगे आने वाले पेपर में, मैंने 2021 का पेपर लगाया, उसमें दिखाता हूँ मैं कैसे क्वेश्चंस हैं। तो देखो सबसे पहले आप जो भी महान पर्सन होते हैं, कोई भी किसी भी महान पर्सन को आप उठा लो, उनकी सबसे अच्छी जो क्वालिटी होती है ऑनेस्टी होती है, उनको झूठ नहीं बोलते हैं। तो ऑनेस्टी होती है, ऑनेस्टी होती क्या है, अब उसको डिफाइन कर दो। मैंने देखो एक एक को एक एक जो वैल्यूज है उनकी सबको डिफाइन किया है कि honesty implies being truthful, non, non pretentious and, uh, devoid of tendency of fraud और चीट। ऐसी टेंडेंसी जिसमें किसी को फ्रॉड ना करो, किसी को चीट ना करो, वो क्या होती है, ऑनेस्टी होती है, ठीक है। ऐसी एग्जाम्पल देखो मैंने हर किसी का एग्जाम्पल दे रखा है। कोई भी आप इथिकल वैल्यू लिखते हो उसका एग्जाम्पल आप लिख लो, एग्जाम में याद नहीं आएगा आपको कि मुझे यार एग्जाम में सोच लूंगा, कोई एग्जाम्पल नहीं। प्रैक्टिस जो करके जाएगा वही एग्जाम में आप लिखोगे। ये रियलिटी है, मैंने करके देखा है। बहुत से लोग सोचते हैं कि नहीं यार वहाँ देखा जाएगा वहीं प्रैक्टिकल नहीं, आपने जो प्रैक्टिस की है वही आप एग्जाम में लिख पाओ। तो देखो इसका एग्जाम्पल क्या है, मैंने ऑनेस्टी का एग्जाम्पल लिखा कि शास्त्री जी ने जब उनको पता चला कि उनकी वाइफ ने दस रुपये बचाए एवरी मंथ और जो अलाउंस मिलता था, तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने जाके बता दिया कि ये हमारे दस रुपये कम किए जाएँ, तो ये ऑनेस्टी थी, ठीक है। ऐसी देखो इंटीग्रिटी, हर इंसान की एक इंटीग्रिटी होती है, तो इंटीग्रिटी को डिफाइन करो कि इंटीग्रिटी होती क्या है। तो integrity means consistency in thought, speech, action while adhering to highest moral standards. There is no hypocrisy or difference between these three.
इंटीग्रिटी का मतलब ये होता है कि आपकी एक्शन में, आपके सोचने में और आपके करने में तीनों में समानता होनी चाहिए। ये नहीं कि आप सोच कुछ रहे हैं, कर कुछ और रहे हैं, तो फिर नहीं माना जाएगा। तो जैसे आप इंटीग्रिटी यहाँ से दिखा सकते हैं, आपका थॉट हो गया, मीन्स विचार हो गया, आपकी एक्शन हो गया, और आप जो बोल रहे हैं वो सब तीनों बराबर इक्वल उसमें होनी चाहिए हारमोनी में, तभी आपकी इंटीग्रिटी मानी जाएगी। तो ये ऐसे ले सकते हो, जैसे मैंने एग्जाम्पल भी देखा, हर हर उसका मैंने एक एग्जाम्पल भी लिख रखा, तो ऐसे notes आपको बनाने हैं और बहुत अच्छा लगता है। अच्छे notes बनाओ तो आपका मज़ा भी आएगा पढ़ने में। फिर देखो मैंने sir M Visvesvaraya is official candles में भी एग्जाम्पल दे रहा था, for reading office files while he put them off and lit candles what out of his salary to read his personal books. जब पर्सनल बुक्स पढ़ते थे तो वो अपनी कैंडल्स यूज करते थे, और जब गवर्नमेंट की जब बुक्स पढ़ते थे तो गवर्नमेंट की कैंडल्स यूज करते, तो वो उनकी इंटीग्रिटी थी, ऐसा नहीं कोई उनको देख रहा था, समझ गए ना। तो ऐसी इंटीग्रिटी को आप डिफाइन कर लो, उनके एग्जाम्पल्स ऐड कर लो, तो ये ऐसे आपके बहुत अच्छे notes हो जाएंगे। तो फिर जब एग्जाम्पल्स याद रहेंगे तो वहाँ लिख पाओगे, ना तो वैसे कुछ नहीं याद रहता कि यार क्या पूछ लिया, इतना एक सेकंड का सोचने का टाइम नहीं मिलता है। आपने सोचना स्टार्ट दस सेकंड सोच लिया, समझ लो एक क्वेश्चन आपका छूट जाए छूट जाएगा, और एक क्वेश्चन छूट जाएगा तो आप कंपटीशन से पहले ही से बाहर है। हमें पूरा पेपर अटेम्प्ट करना है और अच्छा करना है, तो इसलिए notes अच्छे से बनाओ, ठीक है। दूसरा जैसे आप कंपैशन और ह्यूमैनिटी, कंपैशन की बात की होगी आपने, कंपैशन का सुना होगा, तो कंपैशन की डेफिनेशन देखो ना कि compassion is a deeper level of empathy demonstrating a actual desire to help the suffering person. तो क्या होता है, कंपैशन होता है काइंडनेस मीन दया। दया एक ऐसी चीज है किसी पर्सन के जब वो दुख में होता है उसकी हेल्प करना, ऐसी एक थिंकिंग होनी चाहिए, उसकी हेल्प करना चाह रहे हैं, ठीक है। Involves emotions and empathy towards others, ये sense of understanding and drive to protect. किसी पर्सन की प्रॉब्लम को समझना, उसके लिए दया रखना, उसके लिए हेल्प करने के तैयार, यही कंपैशन होता है। आपने देखा होगा। फिर इसका कंपैशन को आपने डिफाइन कर दिया कि मैंने देखो कंपैशन को डिफाइन कर दिया कि कंपैशन होता क्या है। अब इसका जब डिफाइन कर दिया, फिर उसके देखो एग्जाम्पल दो। मैंने बोला हर वैल्यूज की, इथिकल वैल्यूज की, जो हमारे महान लोग थे उनके अंदर जो वैल्यूज थी उनके एग्जाम्पल आप बना लो, तभी आपके अच्छे notes माने जाएंगे। जैसे मैंने देखा कि एग्जाम्पल कि Mother Teresa has often been referred to as the embodiment of compassion. Compassion की एक उदाहरण मानी जाती है मदर टेरेसा। मदर टेरेसा जी क्यों मानी जाती है कि उन्होंने इतनी सेवा की लोगों की, इतनी सेवा की कि अपने दुख भूल जाती थी सेवा करने में। लोग जैसे जो जिनको एक बीमारी थी लेप्रोसी की, वो जब लोग उनको केयर नहीं करते तो उनकी सेवा करती थी, तब कंपैशन माना। तो ये आप डेफिनेशन। अब कलेक्टर ब्रो एक एग्जाम्पल है, कलेक्टर ब्रो एक सिविल सर्वेंट है फ्रॉम कोझिकोड। उसने क्या किया, गरीबों के लिए खाना बांटना स्टार्ट कर दिया, एक फंड बनाना स्टार्ट कर दिया कि जो भी गरीब होगा वो हमारे पास से एक आ, पर्ची ले जाएगा, उसको खाना मिलेगा किसी भी होटल पर, ऐसा उसने फंड क्रिएट किया था। तो उसको फिर कलेक्टर वो बोले, तो उसकी भी एक आप एग्जांपल दे सकते हो कि ये भी एक कंपेंसेशन है, गरीब लोगों के प्रति दया रखना, ठीक है। अब इंपॉर्टेंस ऑफ कंपेंसेशन क्या होता है कि आपने डिफाइन तो कर दिया कंपेंसेशन क्या, कंपेंसेशन का फिर क्या है, फंक्शन क्या है, तो बहुत से फंक्शन है। जब इंपॉर्टेंस ये है कि जब आप कंपेंसेशन रखेंगे, हर एक दूसरे में प्रेम होगा तो सोसाइटी में हार्मोनी बढ़ेगी, सोसाइटी में कम झगड़े होंगे, समझ गए ना, कम दंगे होंगे, जब एक दूसरे से जो हेट्रेड है वो कम होगा। तो बहुत से फंक्शन है, जैसे क्या एक्शन बेस्ड एम्पैथी होता है, promote fraternity and harmony among all, holistic mental health, जब हर जगह प्रेम होगा, कोई लड़ाई नहीं हो रही तो मेंटल हेल्थ भी अच्छा होगा। और लड़ाई चल रही तो वैसे भी भाई टेंशन है, इतना ज़िंदगी में टेंशन, क्या आप देख रहे हो, ये न्यूज़ पढ़ रहे हो, इतनी गर्मी पड़ रही है, क्लाइमेट चेंज है, कितनी लाइफ में यार प्रॉब्लम्स हैं, और लड़ाई और कर दो फिर और प्रॉब्लम्स हैं। तो कंपेशन के बहुत से काम, self actualisation and societal growth, जब लोग सब एकदम अच्छे माइंड में होंगे तो वो सोच भी पाएंगे, कुछ क्रिएटिव भी सोच पाएंगे, तभी तो अच्छा काम होगा। तो ये फंक्शन है। Strong social capital, social capital का मतलब यह है कि जब आप सब खुश होंगे, सब अच्छी पढ़ाई कर रहे होंगे, सबकी मेंटल हेल्थ अच्छा होगा, तो वो सोसाइटी के लिए कैपिटल है, मीन सोसाइटी की ग्रोथ अच्छी हो रही होगी, हेल्थ अच्छा होगा, मेंटल हेल्थ अच्छा होगा, तो अच्छा कर पा रहे होंगे। तो ये कहना आप चाहते हो, तो ये बहुत से फंक्शन, तो सब आपको पता होना चाहिए। अब देखो एक एग्जांपल कंपेशन का, मदर टेरेसा का आपको एग्जांपल पता होना चाहिए। दलाई लामा कंपेशन के लिए जाने थे, दलाई लामा जी, इनके बुक है कितनी मस्त मस्त बुक है। दलाई लामा ने क्या बोला था, in his teaching said if you want to others to be happy practice compassion, if you want to be happy practice compassion. आप चाहते हो खुश रहना तो कंपेशन करो, आप चाहते हो दूसरे को खुश रखना कंपेशन स्टार्ट करो, एक दूसरे के दया। तो कितना मस्त कोटेशन है। देखो मैंने इस कोटेशन को भी लिख लिया दलाई लामा ने, और मैं सच बताऊं कंपेशन का क्वेश्चन आया तो दलाई लामा को लिख के भी आया था। तो ऐसे ऐसे आप नोट्स बनाओ, अच्छे नोट्स बनाओ, और बहुत सिंपल होता है, ठीक है। तो ये जैसे कवर हो गया। आप फिर देखो एटीट्यूड था दूसरा पॉइंट, देखो दूसरा मैंने लिख भी लिया था, दूसरा पॉइंट क्या था, ऐसे मैंने नोट्स बनाए आपको कवर। एटीट्यूड क्या होता है, तो एटीट्यूड को डिफाइन करो कि attitude is the aggregate of a person evaluations about a target object. Attitude क्या होता है कि किसी पर्सन का नजरिया किसी एक टारगेट के प्रति, वो उसका एटीट्यूड होता है। फिर वो ना, this target can be a person, animal, situation, substance, issue. और ये टारगेट कुछ भी हो सकता है, एक जानवर हो सकता है, एक समस्या हो सकती है, एक पर्सन हो सकता है, वो एटीट्यूड कहलाता है। किस, अब हिंदी में हम बात करें, जो हमारे हिंदी मीडियम दोस्त हैं उनको हम हिंदी में बात करें कि एटीट्यूड एक ऐसा नज़रिया है कि वो जब किसी प्रॉब्लम को देखता है, किसी इंसान को देखता है, तो वो क्या सोचता है, वो एटीट्यूड है, ठीक है। अब जैसे क्या है कि एटीट्यूड कैसे, दो तरह के एटीट्यूड का मैं एग्जांपल भी देता हूँ। एक एग्जांपल दो से इंडिया की पॉपुलेशन है, तो कुछ लोगों ने क्या देखा था, इसको बर्डन की तरफ देखा था, कुछ लोगों ने आप देखोगे उसको ह्यूमन रिसोर्सेज की तरह, आपने डिफरेंस भी देखोगे। आप नरेंद्र मोदी जी ने क्या किया कि जो हमारी ह्यूमन प्रॉब्लम थी, पहले वर्ल्ड में देखो लोग इंडिया की क्या करते थे, बहुत बोलते अरे पॉपुलेशन इतनी है, गरीबी है, लेकिन मोदी जी ने उस, उसको कैसे रिप्रेजेंट किया, ऐसे रिप्रेजेंट किया कि नहीं, we are human resources for world.
हमारे पास ह्यूमन रिसोर्सेज है। कहने का मतलब उन्होंने एक जो नेगेटिव चीज़ को एक पॉजिटिव चीज़ में कन्वर्ट किया। तो यही एटीट्यूड है कि आप किसी चीज़ को कैसे दिखाते हो, कैसे आप डिफाइन करते हो, समझ गए ना कि एटीट्यूड का मतलब है कि किसी समस्या को कुछ लोग समस्या देखते हैं, कुछ लोग उसको सॉल्यूशन देखते हैं, कुछ लोग पॉजिटिव देख पाते हैं। तो पॉजिटिव एटीट्यूड रखना जिंदगी में सक्सेसफुल होने के लिए बहुत अच्छी बात है। जैसे मैं बताऊं, कुछ एक मेरा दोस्त था, उसका यूपीपीसीएस में नहीं हुआ, तो माना वो क्या बोलता था, अरे हो सकता है मैं इसके लिए बना ही नहीं, हो सकता है मैं यूपीएससी के लिए बनाऊँ। और सच में यूपीएससी उसका निकला, दो सौ बावन रैंक, रैंक है उसकी, ऋषभ शुक्ला, उसका प्रीलिम्स में नहीं हुआ था यूपीपीसीएस में। तो कहने का मतलब है कि समस्या को आप कितनी पॉजिटिव तरीके से देख पाते हो, वो पॉजिटिव एटीट्यूड आपका, ठीक है। तो एग्जाम्पल्स आपने दे दिए, डिफाइन कर दिया। इसके बाद attitude towards economic development versus environment protection. तो कुछ जैसे मैं एक एग्जांपल, दूसरा एग्जांपल इन्होंने दिया है कि जो economic development versus environment development है, उसमें एटीट्यूड कैसे लोगों का होता है। कुछ लोग बोलेंगे कि नहीं यार एनवायरनमेंट का केयर करना चाहिए, कुछ लोग करेंगे नहीं यार डेवलपमेंट ही होना चाहिए इंडिया में, एनवायरनमेंट को छोड़ दो। तो ये जो लोग बोलते हैं वो खुद नहीं बोलते, उनका एटीट्यूड बोलता है। समझदार इंसान जिसने बुक्स पढ़ी होंगी, वो कोई पर्सन कोई बोल रहा है तो उसके प्रति गुस्सा नहीं होगा, वो समझ जाए कि यार इसका एटीट्यूड ही है ऐसा। कुछ लोग होते हैं जिनको कोई कुछ बोल दे कुछ नहीं बोलते, क्योंकि वो इतना समझ गए हैं कि यार पर्सन खुद नहीं बोल रहा, उसका एटीट्यूड बोल रहा है, वो एटीट्यूड है ऐसा, समझ गए ना। अब जैसे कुछ लोग क्या होते हैं, one person may consider economic development is only important. कुछ सोचते हैं कि यार इकोनॉमिक डेवलपमेंट ही इंपॉर्टेंस है, क्योंकि उसका जो एटीट्यूड है वो ऐसे माहौल में पड़ा है, उसने केवल डेवलपमेंट देखा है, एनवायरनमेंट की बात ही नहीं हुई है। अब नॉर्मली देखो एक पर्सन है उत्तराखंड का, उसने भाई एनवायरनमेंट को देखा तो एनवायरनमेंट को सपोर्ट करेगा, नहीं भाई अच्छा एक, अ, एनवायरनमेंट होना बहुत नेसेसरी है, उसने डेवलपमेंट ही देखा तो, तो कहने का मतलब आपका जो एटीट्यूड है वो कई चीज़ों पर डिपेंड करता है। आपने आपकी, अ, वेल बीइंग्स कैसे, आपके पड़ोसी कैसे थे, आपके घर कैसा था, आपकी टीचिंग्स कैसी हुई, आपकी अपब्रिंगिंग कैसी हुई, तो उस पर डिपेंड करता है एटीट्यूड, ठीक है। आ, दूसरे पर्सन क्या बोल सकते हैं कि एनवायरनमेंट ही प्रोटेक्शन इज ओनली इंपॉर्टेंट। तीसरा क्या, एक कॉम्बिनेशन बैलेंस, कि नहीं भाई कि हमारा इकोनॉमिकल डेवलपमेंट भी होना चाहिए, साथ साथ में हमारा एनवायरनमेंट का प्रोटेक्शन भी होना चाहिए, ऐसे करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हुई। अब इंपॉर्टेंस ऑफ एटीट्यूड, अब इंपॉर्टेंस ऑफ एटीट्यूड है क्या, हमने डिफाइन, तो ये चीज़ें करो, कोई भी आप पढ़ते हो, कोई भी नोट्स बनाते हो तो उसकी डेफिनेशन, उसका एग्जाम्पल, फिर उसका फंक्शन सोसाइटी के लिए क्या है, तो इसका फंक्शन आप देखते हो तो इंपॉर्टेंस ऑफ एटीट्यूड क्या है। तो बहुत अच्छा ये मुझे लाइन लगा था, मैंने लिख भी लिया था कि it is the attitude, it is, it is attitude but not aptitude which determines one's altitude. कितना मस्त लाइन है कि किसी पर्सन की जो सक्सेस की ऊंचाई है वो उसका एटीट्यूड डिफाइन करता है, उसका आईक्यू नहीं। समझ गए ना, वो एप्टीट्यूड नहीं डिफाइन करता, उसका एटीट्यूड डिफाइन करता है। तो अच्छी लाइन थी। जिग जिगलर, जिग जिगलर जो थे एक, एक, अ, राइटर हैं एक अच्छे, तो आप इनके बारे में पढ़ सकते हैं। फिर aptitude refers to the inherent intellectual ability. अब एप्टीट्यूड क्या होता है? एप्टीट्यूड होते हैं जो हमें बचपन से हमारी क्या आपकी सोचने का वो क्या होता है, एक, एक जिसके कैलकुलेशन बहुत अच्छी है तो एक समझ सकते हो उसका एप्टीट्यूड अच्छा है। मैथमेटिक्स किसी का अच्छा है तो वो एप्टीट्यूड। जो इनहेरेंट इंटेलेक्चुअल, जो बचपन से मिली हुई चीज़ें हैं वो उनको हम एप्टीट्यूड बोलते हैं। एटीट्यूड बदला जा सकता है, ठीक है। अब क्या aptitude becomes useful only if the following conditions are met. Aptitude तभी यूज हो सकता है एप्टीट्यूड जब कुछ कंडीशन हो। पहला क्या है कि person believes that he has the necessary ability to achieve success. Aptitude तभी हो सकता है कि एप्टीट्यूड तभी सक्सेसफुल हो सकता है, कहने के मतलब सिंपल भाषा में बोलें कि उसके साथ एटीट्यूड भी होना चाहिए। अब मान लो उसके पास बहुत ज़्यादा एप्टीट्यूड तो है, सोचने मैथमेटिक्स तो बहुत अच्छा, लेकिन एटीट्यूड गंदा है। आपने देखा कुछ दोस्त आपने देखे होंगे कि उनको नॉलेज तो बहुत होती है लेकिन वो ज़िंदगी में बहुत बड़ा नहीं कर पाते। रीज़न क्या है कि उनका एटीट्यूड अच्छा नहीं है, चीज़ों में प्रॉब्लम से देखते हैं। छोटी सी चीज़ आ गई, मान लो कोई मान लो किसी बड़े होटल में गए, गेटकीपर ने कुछ सर्विस नहीं दी, गुस्सा हो गए उस, उस पर्सन से। लेकिन आप ये भी सोच सकते हैं वो भी तो एक इंसान है बेचारा, हो सकता है गलती इंसान से होती है। तो आप देखो, अब जब घूमने जाएंगे तो आपको, आपने बुक्स पढ़ ली होगी, अच्छी बुक्स पढ़ोगे तो अच्छी थॉट प्रोसेस आएगा, आप सोच पाओगे कि यार हो क्यों रहा है ये। अब हो रहा हो तो आप हंस दोगे, मुस्कान दे दोगे कि नहीं यार किसी से गलती हो गई, कुछ प्रॉब्लम्स रही होगी। तो वो चीज़ें हमारी नॉलेज क्या। If a person believes that proper channelization of his abilities would surely bring success to him, these two conditions are nothing but attitude. कहने का मतलब है कि एप्टीट्यूड के साथ आपके साथ एटीट्यूड ही होना चाहिए, तब आपको सक्सेस मिलेगी। तो ये चीज़ें थोड़ा आप डिफाइन कर सकते हो। अब ये क्वेश्चन पिछली बार आया था कि व्हाट इज, क्वेश्चन आया था, आगे चल के मैं बताऊंगा अभी कि व्हाट इज एटीट्यूड और उसके एटीट्यूड का क्या फंक्शन है और एटीट्यूड का कंटेंट क्या है, वो आपको बता दें। अब देखो एटीट्यूड फॉर सिविल सर्वेंट आप लिख लो, यही आ गया। सिंपल क्वेश्चन आ जाए कि एटीट्यूड सिविल सर्वेंट के लिए क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, तो पहले तो एटीट्यूड को डिफाइन कर दो कि एटीट्यूड होता क्या है, मैंने पहले डेफिनेशन एग्जाम्पल दे दो। अब क्यों नेसेसरी होता है लिख दो कि एक सिविल सर्वेंट के लिए एटीट्यूड इसलिए नेसेसरी है कि उसको नेगोशिएशंस करना है बहुत से लोगों के साथ, उसको रिलेशनशिप बनाना है एम्प्लॉय के साथ, उसको चैलेंजेस बहुत सी लाइफ में, तब चैलेंज आएंगे तभी तो आप हैंडल कर पाओगे। आपके पास एटीट्यूड है, एटीट्यूड ही नहीं है तो कैसे हैंडल करोगे, समझ गए ना। फिर इसके बाद क्या है, इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन। भाई एक आप गवर्नमेंट ऑफिसर बन रहे हो तो बहुत से डिपार्टमेंट, डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के साथ आपको काम करना है, आप एटीट्यूड ही नहीं है, आप करवा ही नहीं पा रहे हो काम, तो फिर आपकी प्रोडक्टिविटी कम होगी। तो सिविल सर्वेंट आप बनना चाहते हो कि अच्छे सिविल सर्वेंट, तो सच बताऊं आपके पास एक अच्छा एटीट्यूड होना चाहिए। अच्छा एटीट्यूड नहीं होगा तो कि अच्छे सिविल सर्वेंट नहीं बन पाओ कहीं भी। मैं ये नहीं कह सिविल सर्वेंट, आप किसी भी बात करो, आप स्टार्टअप्स में बात करो, जो अच्छे फाउंडर्स होते हैं, जो सक्सेसफुल इंसान होते हैं, उनका एक ही चीज़ होती है, वो एटीट्यूड होता है। सच बताऊं किसी भी एरिया में एटीट्यूड बहुत मायने रखता है। तो सिविल सर्वेंट के लिए क्यों एटीट्यूड मायने रखना चाहिए, मैंने आपके सामने रख दिया। आपको नेगोशिएशंस करने पड़ेंगे, आपको एम्प्लॉय से रिलेशनशिप्स बनाने पड़ेंगे, तो बहुत सी चीज़ें मैंने आपको डिफाइन किया, ठीक है।
दूसरा ये क्वेश्चन पिछले पूछा गया था, content and structure of attitude, function के साथ के फंक्शन क्या होता है एटीट्यूड का और उसका कंटेंट क्या होता है और उसका स्ट्रक्चर क्या होता है एटीट्यूड का। आप नहीं पढ़े होगे, नई नोट्स बनाओगे, सच पता नहीं क्वेश्चन, और चार क्वेश्चन आए थे पिछले 2021 में एटीट्यूड के ऊपर। बताओ चलो, आप क्या होता है कि जो एटीट्यूड का जो स्ट्रक्चर होता है वो अफेक्टिव कंपोनेंट हो गया पहला तो, अफेक्टिव कि किसी पर्सन का जो एटीट्यूड होता है वो उसके अफेक्टिव कंपोनेंट से बनता है। अफेक्टिव कंपोनेंट मतलब इमोशन, कि जब वो बच्चा था तो उसके मम्मी पापा ने कैसे इमोशंस दिए उस बच्चे को, अच्छे इमोशंस दिए होंगे तो उसके एटीट्यूड को डिफाइन करेगा कि उसका एटीट्यूड उसी के अकॉर्डिंग। दूसरा क्या, कॉग्निटिव कंपोनेंट, वो नॉलेज क्या रहा है, कौन सी बुक्स पढ़ रहा है। अच्छी बुक्स आपने देखा है कि कोई पर्सन, मैं बता रहा हूँ, जो लोग वैसी मूवीज देखते हैं, मान लो मार धाड़ वाली, तो उनका एटीट्यूड थोड़ा एग्रेसिवनेस है, क्योंकि उनका जो कॉग्निटिव नॉलेज है वो गलत डायरेक्शन में जा रहा है, समझ गए ना। तीसरा क्या है, बिहेवियर। ये तीनों चीज मिलके, ये प्लस ये तीनों मिलके क्या बनाता है, एटीट्यूड हो गया। आपका बिहेवियर, कैसे आपके साथ बिहेवियर हो रहा है, लोग कैसे आपके साथ बिहेवियर कर, बिहेव कर रहे हैं। दूसरा आपका कॉग्निटिव कंपोनेंट कैसा है, नॉलेज, आप नॉलेज कैसे अच्छी बुक्स पढ़ोगे पता चलेगा कि नहीं यार ऐसा है। दूसरा आपके साथ इफेक्टिव कंपोनेंट, इमोशंस, आपने जो लाइफ जी है, जो, जो हमारी फॉर्मिंग एज होती है, जिस एज में हमारा डेवलपमेंट होता है माइंड का, लगभग एक साल से लेके बारह तेरह चौदह साल की एज तक आपने क्या सीखा है, कैसी सराउंडिंग में रहे हो, कैसे दोस्त रहे हैं, तो वो सब फैक्टर मिलके आपको एटीट्यूड के डिफाइन करते हैं कि आपका एटीट्यूड कैसे बनता है, समझ गए ना। तो आप ये हो गया। इसके बाद जैसे इफेक्टिव कंपोनेंट क्या होता है कि आपकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट हो गई, पास्ट एक्सपीरियंसेस हो गए, समझ गए ना, पर्सन ने कैसे कैसे लाइफ जिया है, उसका सबकॉन्शियस माइंड में भरा रहता है। सबकॉन्शियस माइंड में जो आपको आप बताओ, कुछ लोग ऐसे होंगे, आप अपनी मम्मी की जब याद आती हुई, पापा छोटे बचपन की चीज़ें याद आती, वो अभी भी याद हैं, क्योंकि वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में है, और जब तक आप बुढ़े हो जाओगे, मरोगे भी, लास्ट तक याद रहेंगे, क्योंकि वो सबकॉन्शियस माइंड में आपके चली गई। वो बहुत रेयर है, बदल नहीं आ सकते, इन, इसको नहीं बदल सकते। अफेक्टिव कंपोनेंट को बहुत मुश्किल है बदलना, लेकिन इस कॉग्निटिव कंपोनेंट को बदला जा सकता है। अपनी नॉलेज को कहते हैं ना, एक हम अडेप्ट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, समझ गए ना, लेकिन उसको नहीं कर सकते। तो कॉग्निटिव कंपोनेंट क्या है, हमारी जो नॉलेज है, कहाँ से सीख रहा है, अवेयरनेस, ये सब चीज़ हमारे इसको बनाती हैं, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, behavioural change is hallmark in the achievement of ODF India, जो ओपन डिफेकेशन कैंपेन था मोदी जी का कि कहीं खुले में शौच नहीं करना है, वो भी क्या, behaviour is open defecation, it is arise from the following component of attitude towards defecation. अब देखो क्या है, एग्जाम्पल मैं देना चाहता हूँ कि बिहेवियर कैसे आपके एटीट्यूड को डिफाइन करता है। कुछ लोगों से आप बोलोगे कि यार बाहर क्यों शौच करने जाते हैं, बोलते हैं यार अच्छा मौसम होता है, खुली हवा लेते हैं, खुली हवा में करो तो उसका मज़ा ही कुछ और है, समझ गया ना। लेकिन समझ जो क्या है, उनका एक बिहेवियर है ऐसा, तो आपके एटीट्यूड उनका ऐसा है कि उनका एटीट्यूड बचपन से देखते हुए आ रहे हैं, लेकिन उस एटीट्यूड को बदलने के लिए कैसे बदलोगे, उनको थोड़ी ट्रेनिंग दो, उनको थोड़ा बताओ, वहाँ का जो गवर्नमेंट ऑफिसर इसको जो काम दिया गया उसको समझाए कि ओपन में डिफिकेशन करोगे तो क्या होगी, बीमारियाँ फैलेंगी, कि एक को हैजा हो गया तो मक्खी बैठेगी, सब, सब लोगों को, आ, मलेरिया का जो भी है हैजा कर देगा, सॉरी।
ठीक है। तो, अ, ये चीज़ें बता सकते हो। There is nothing harmful and open, लोगों का क्या होता है यही है कि खुले में करने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये क्या है उनका बिहेवियर है। तो ये कॉग्निटिव कंपोनेंट हो गए, अफेक्टिव कंपोनेंट हो गए, उसको ऐसी तरह से समझा है, ठीक है। तो notes ये ऐसे बना लिए। आप देखो फंक्शन ऑफ एटीट्यूड मैंने बताया था कि एटीट्यूड का फंक्शन क्या है। अब बहुत से फंक्शन होते हैं, जैसे काट जाए जो एक, एक फिलोसफर था उसकी क्लासिफिकेशन था कि आपको अडेप्टेशन करने में, नॉलेज आपके करने में, एगो डिफेंस का भी करता है कि आपका जो एगो उसको भी डिफेंस एटीट्यूड करता है, वैल्यू एक्सप्रेशन आपको जो एक्सप्रेस करते हो वो एटीट्यूड के अकॉर्डिंग करते हो, फिर ये ह्यूरिस्टिक, ये ज़्यादा ऐसे आप कर सकते हो, ठीक है। मेरा जो मकसद है, मेरा मकसद ये है कि आप notes कैसे बनाएं। मैं तो पढ़ाने लगा लेकिन मैं बताना notes कैसे बनाएं, ठीक है। ये हुआ। अब देखो इमोशनल इंटेलिजेंस पे एक क्वेश्चन आया था पिछली बार, और कितना सिंपल क्वेश्चन कि इमोशनल इंटेलिजेंस अच्छे से लिखो कि इमोशनल इंटेलिजेंस है क्या। आपने पहले डिफाइन किया कि इमोशनल इंटेलिजेंस रिफर्स, अब देखो फोर्थ पॉइंट था, मैंने अच्छे से लिखा, emotional intelligence refer to the capability of a person to manage and control his and her emotions and possess the ability to control the emotions of others as well. तो इमोशनल जो इंटेलिजेंस वो होती है कि अपने भी इमोशंस को आप कंट्रोल कर पा रहे हो, अपनी भावनाओं को कंट्रोल कर पा रहे हो, दूसरों की भावनाओं को भी कंट्रोल कर पा रहे हो, तो आप इमोशनल इंटेलिजेंस आपकी अच्छी है। अब क्या क्या होते हैं, तो इस देखो मैंने एक ग्राफ बना रखा था, कितना अच्छा, ऐसे बनाओगे आप तभी ऐसा एग्जाम में लिख पाओगे जब आपने बनाया होगा, नहीं बनाया हो तो कैसे लिख पाओगे। तो इमोशनल इंटेलिजेंस का क्या है, पहली तो दूसरे के इमोशंस को समझना, फिर उनकी इमोशंस को यूज़ करना, फिर दूसरे की अंडरस्टैंडिंग इमोशंस, मैनेजिंग इमोशंस, तो ये इमोशनल इंटेलिजेंस कहलाता है। तो एक ऐसे notes बनाओ, तो अच्छे notes आपके होने चाहिए, ठीक है। अब इमोशनल कोशिएंट एक होता है, ई क्यू बोलते हैं, और एक होता है इंटेलिजेंस कोशिएंट। आपने बहुत देखा होगा, बहुत से लोग बोलते हैं कि सक्सेसफुल होने के लिए ई क्यू अच्छा होना चाहिए आई क्यू से, इमोशनल इंटेलिजेंस होना चाहिए आई क्यू से। क्यों? क्योंकि लोग इमोशंस में, जब इमोशंस में लोग रहेंगे तो फिर वो एक डेटा के अकॉर्डिंग नहीं सोच पाते हैं, एक फिर वो रियलिस्टिक नहीं सोचते, इमोशंस में रहते हैं। तो कभी-कभी जो आपने देखा वो जो बहुत इंटेलेक्चुअल पर्सन है लेकिन वो इमोशंस में ज़्यादा रहते हैं, ज़्यादा प्रोडक्टिव नहीं कर पाते हैं। तो एक आपका ई क्यू भी बहुत अच्छा है, इमोशनल इंटेलिजेंस जो क्वोशिएंट है, इमोशनल क्वोशिएंट है, ये भी आपका अच्छा होना चाहिए, ठीक है। अब रीज़न क्या है, दिस इज because कि जो इंपॉर्टेंट ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस क्या है सिविल सर्विस में क्यों होना चाहिए। अब यही क्वेश्चन पूछ ले कि सिविल सर्विस में जो सिविल सर्वेंट है, एक जो आ, सरकारी ऑफिसर है, उसके अंदर इमोशनल इंटेलिजेंस होना क्यों नेसेसरी है। तो सिंपल कि influence of the emotion as an action, कि कोई इमोशंस का एक्शन पर असर पड़ता है। अब इमोशनली कंट्रोल, कंट्रोल नहीं कर पा रहा तो एक्शन कैसे लेगा। दूसरा, influences of emotions on one thought, thought पर भी असर पड़ता है इमोशंस का लिए, इमोशनल कंट्रोल होने चाहिए। Impact of emotions on interpersonal relationship, जो इंटरपर्सनल उस, उस पर भी इफेक्ट पड़ेगा। इम्पैक्ट इमोशनल कंसंट्रेशन पर भी इफेक्ट पड़ता है इमोशंस का। तो ये सब उनका फैक्ट। स्ट्रेस मैनेजमेंट भी आप तभी कर पाओगे जब आपका इमोशनल इंटेलिजेंस अच्छा होगा। मान लो घर में कोई मान लो डेथ हो गई, नहीं ऐसे हो जाता, प्रॉब्लम्स आती हैं, आप, आप ठीक हो गया, आप नहीं बचा सकते, आप डॉक्टर नहीं थे, जितनी आपको कोई भी पर्सन होता है पूरी मेहनत लगाता है किसी को बचाने में, लेकिन उसी को लेके आप सालों तक बैठ जाओ, अरे भाई वो तो चले गया, उसके चक्कर में आप अपनी लाइफ क्यों ख़राब कर रहे हो, समझ गए। आपको मेहनत करने की जरूरत है, जो हो गया तो हो गया, अब जो आने वाला फ्यूचर है हम उसको ख़राब नहीं करें। तो वो इमोशनल इंटेलिजेंस ही होता है। स्ट्रेस मैनेजमेंट में भी काम आता है, targeting policies better for motivating subordinates, जो बहुत से तो एक कहने का मतलब एक जो सिविल सर्वेंट होता है उसके लिए बहुत से फंक्शन प्रोवाइड करता है इमोशनल इंटेलिजेंस, जो आपके लिखे हैं, डिसीजन मेकिंग में हो गया, अच्छी कम्युनिकेशन तभी कर पाओगे जब आप मेंटली हेल्थ हो, इमोशनल को आप कंट्रोल में रखे होगे, for maintaining balance in life, balance in life. अब मान लो कोई ऐसा पर्सन है भाई आईएएस बना दिया, उसके इमोशनल इंटेलिजेंस अच्छे नहीं है, एक रिलेटिव आया कि नहीं यार मुझे चपरासी की जॉब लगा, वो इमोशनल में आ गया यार कि चलो इसका करा दे, उसका करा दिया, देखा तो उसने इम्पार्शलिटी कर दी, क्योंकि इमोशंस को वो कंट्रोल नहीं किया। यार भाई आपके पास पावर है लेकिन उस इमोशंस को कंट्रोल में रखो ना, कि हम सोसाइटी के लिए क्या कर रहे हैं, हमारे पास जो पावर है उसका सही यूटिलाइज करें, वो तभी सही यूटिलाइज कर पाओ क्योंकि आपके इमोशनल इंटेलिजेंस आपकी सही होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद आएगा कंपोनेंट ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस के क्या क्या होते हैं, तो इमोशनल इंटेलिजेंस के कंपोनेंट जो होते हैं वो सेल्फ अवेयरनेस हो गया, सेल्फ रेगुलेशन हो गई, सोशल स्किल्स हो गई, एम्पैथी हो गई और मोटिवेशन हो गई, ये इसके फैक्टर हैं, लिख लो, ठीक है। ऐसे हम लिख सकते हैं। सेल्फ अवेयरनेस को मैंने डिफाइन किया कि क्या होता है, ऐसे नोट्स बनाए, आपको नोट्स बना, सीखना है यहाँ पर, आज मैं पढ़ा तो चलो ठीक है कुछ सीख लो, लेकिन नोट्स कैसे, फिर सेल्फ रेगुलेशन क्या होता है, क्या क्या है, ऐसे नोट्स बनाना है बहुत एक एक लाइन में। अब देखो अगला जो पेपर आया था 2021 का पेपर है, मैंने लगाया है यहाँ पर, इन्होंने स्लाइड बना दी, पीपीटी बना दी, लेकिन मैं रियल में नहीं, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं। अब देखो आप सिंपल सिंपल क्वेश्चन आए थे, 20 क्वेश्चन आए थे, ठीक है। अब देखो डज इंडिविजुअल मॉरलिटी की बात हुई थी, जहाँ मॉरलिटी को डिफाइन कर दो। अब क्या है डिसीजन ऑफ पब्लिक लाइफ, तो मैं ये समझाना चाहता हूँ, आप सीधे नोट्स बना लोगे तो सिक्सटी परसेंटेज जो क्वेश्चन है सीधे सीधे नोट्स से आएंगे, इसमें ज़्यादा सोचना नहीं है। फोर्टी परसेंट क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें आपको सोचना है या कुछ ऐसा बना दिया होगा कि आपकी केस स्टडी बना दी होगी तो सोचना रहता है, इसमें इसमें थोड़ा बहुत सोचना है कि ये पूछ रहा है कि आपकी जो इंडिविजुअल मॉरलिटी है उसकी पब्लिक जो डिसीजन है उसकी मॉरलिटी का जो आपने डिसीजन लिया वो पब्लिक पर क्या असर पड़ेगा। तो जो मॉरलिटी, कुछ लोगों की मॉरलिटी होती है, मान लो आ, ऐसा मान लो मॉरलिटी हो गई कि मान लीजिए हमने हमारी मॉरलिटी है कि यार चोरी करना सही काम है, तो कहने का मतलब हम चोरी करेंगे सब लोगों को परेशान करना, तो कितने में, तो ऐसे करके आप दे सकते हो। हिटलर की मॉरलिटी क्या थी, ये थी कि मुझे जीतना है, अब जीतना ही आपकी मॉरलिटी है तो किसी को मार डालोगे क्या? तो ये ऐसे क्वेश्चन है इसमें थोड़ा सोचना पड़ेगा। लेकिन आगे क्वेश्चन जाते हैं। अब देखो what are the essential virtues, अब कौन से वर्चूज जो आप महात्मा गांधी में हमने क्या बताया, अभी मैंने ऑनेस्टी की बात करी, इंटीग्रिटी की बात करी, नॉन वायलेंस, जो भी बात की सब लिख डालो यार, सिंपल क्वेश्चन, इतने सरल सरल क्वेश्चन आते हैं। अब देखो करप्शन कॉज मिसयूज, ये थोड़ा सोचने वाला क्वेश्चन है जैसे आपको बताया। अब देखो उन्होंने क्या है, कुछ इथिकल गवर्नेंस की बात है, इसको डिफाइन करना है। प्रोविटी की बात आ गई, अब प्रोविटी देखो सिलेबस में सिंपल दिया गया, प्रोविटी क्या होती वो बस यहाँ पर पूछ लिया। तो प्रोविटी की आपको डेफिनेशन देनी है, पब्लिक लाइफ में कैसे आप काम आती है उसको करना है। देख रहे हो कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं।
ये आपकी केस स्टडी आ गई। डिफाइन एटीट्यूड, अब देखो कैसे question, define attitude in historical perspective and discuss the relationship between aptitude and attitude. बताओ यही नोट्स थे कभी, एप्टीट्यूड और एटीट्यूड में क्या है, तो पहले आप एटीट्यूड को डिफाइन कर देते, दूसरा फिर एप्टीट्यूड को डिफाइन कर देते, फिर जिग ज़िगलर की जो काम थी वो उसको लिख देते, यार कितना अच्छा लगता कि it is attitude which defines your altitude not aptitude, कि किसी की जो सक्सेस की ऊंचाई होती है वो आपका एटीट्यूड डिफाइन करता है, एप्टीट्यूड डिफाइन नहीं करता। कितना मस्त फिट बैठ रहा था वो, तब मैं बोल पा रहा हूँ आपके सामने जब मैंने इसको ब-, नोट्स बनाए थे और कई बार उन नोट्स को देखा है, तब मैं सोच पा रहा हूँ कैसे लिख पाऊँ। नोट्स ही नहीं बनाओ तो नहीं लिख पाऊँ। तो बहुत सीधे सीधे बिल्कुल सीधा सवाल आया है। और देखो डिफाइन द एम्पैथी, देखो एम्पैथी को आपने लिख लिया होता, और रोल ऑफ एम्पैथी क्या है, जैसे अभी मैंने इमोशनल इंटेलिजेंस उसी की तरह ये भी एम्पैथी को डिफाइन करो, क्या क्या है। एम्पैथी एक पर्सन के पास होगी तो सोसाइटी में हार्मोनी अच्छी होगी, सोसाइटी में सोसाइटल कैपिटल अच्छी बढ़ेगा, तो बहुत सी चीज़ें आप लिख सकते हो अच्छे अच्छे, ठीक है। अब इमोशनल इंटेलिजेंस जो अभी आ गया, अब इसको डिफाइन कर दो, जो मैंने चार कोने बनाए थे कि, अ, अंडरस्टैंड दूसरे की इमोशन को समझना, दूसरे को यूटिलाइज करना, फिर उनको कैसे कैसे परसीव करना, अच्छे से बना देते क्या। अब इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन में क्यों आना, देखो बिल्कुल नोट्स बनाए थे कि वहाँ लिखा था पब्लिक सर्वेंट में इमोशनल इंटेलिजेंस क्यों होना है, उनके फंक्शन लिख दो, सीधे सीधे आया। बताओ दस नंबर का क्वेश्चन आपके सीधे मेरे नोट्स से उठाए के, कुछ नहीं करना है। लोग इतने परेशान हो जाते हैं कि भाई ethics कहाँ से पढ़े, अरे नोट्स बना लो भाई, दस दिन का काम है केवल ethics का, ठीक है। फिर ऐसे ही आ जाएगा how can tolerance and compassion, देखो कंपेशन की डेफिनेशन है, दलाई लामा जी का उदाहरण दो, मदर टेरेसा का उदाहरण दो, इसको डिफाइन करो, सिंपल, ठीक है। ऐसी देखो डिफरेंशिएट बिटवीन ऑब्जेक्टिविटी क्या होती है, डेडिकेशन क्या होती है, अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं उनको आप डिफाइन करो। Structure and function of attitude देख रहे हो, अभी मैं बना के स्ट्रक्चर क्या होता है, कॉग्निटिव कंपोनेंट हो गया, अफेक्टिव कंपोनेंट हो गया, बिहेवियर, वही ये पूछ रहा था। इस क्वेश्चन का आंसर जो मैंने नोट्स बनाया था ऐसे करके तीन चीज़ें दी हुई थी और नीचे लिखा था एटीट्यूड, वही है, समझ गए ना आप। तो कहने का मतलब आप नोट्स बना लोगे तो आपकी बहुत सी चीज़ें सरल हो जाएंगी। बहुत द ट्रेडिशनल वैल्यूज, सब वही वैल्यूज। अब ट्रेडिशनल इंडियन, इंडियन सोसाइटी में ट्रेडिशनल वैल्यूज क्या हो गई, ऑनेस्टी हो गई, ट्रू-, अ, ट्रुथफुलनेस हो गई, काइंडनेस हो गई, हेल्पफुलनेस, अरे सब लिख दो यार अच्छे से, तभी लिख पाओगे जब आपने नोट्स बनाए, ठीक है। और देखो इसमें moral and political attitude, political attitude देखो, पॉलिटिकल एटीट्यूड, एटीट्यूड क्या होते हैं, कुछ लोग क्या होते हैं कि मान लो, आ, कम्युनिस्ट टाइप के होते हैं, कुछ लोग कैसे होते हैं, आ, जिनकी, आ, सेंटर, सेंट्रलिस्ट होते हैं ना, वो कम्युनिस्ट होते हैं, और ना वो क्या बोलते हैं लेफ्टिस्ट और राइटिस्ट टाइप के, तो उन्हीं का पूछ रहा है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ से पूछ, अब देखो discuss the root cause of gender related negative attitude. अब नेगेटिव एटीट्यूड क्या होता है, पहले एटीट्यूड डिफाइन करो, फिर जेंडर के प्रति कैसे नेगेटिव एटीट्यूड कैसे क्यों क्रिएट होता है बता दो, पैट्रिकल सोसाइटी जो प्रॉब्लम्स हैं। कहने मतलब बहुत सिंपल पेपर आता है, बस आपको थोड़ा समझना है। अब देखो, discuss the factor influence the formation of individuals attitude. अब इंडिविजुअल्स का एटीट्यूड, अब एटीट्यूड के कौन कौन से फैक्टर थे, मैंने आपको पीयर ग्रुप हो गया, फैमिली हो गई, टीचर्स हो गए और आपकी सोसाइटी, ये सब मिला के फैक्टर्स आपके एक आपके एटीट्यूड को बनाते हैं, वही पूछ रहा था। देख रहा चार क्वेश्चंस पूछ, पूछे हैं, ऑब्जेक्टिविटी फिर पूछी गई, डेडिकेशन पूछी गई, तो ये सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। फिर ये आपका एक क्या आ गया है, एक केस स्टडी, वो भी हो जाएगा। तो कहने का आज मेरा यही मकसद था दोस्तों कि आपको 40 पेज में जो भी है, आप अभी बैठ जाओ, रिजल्ट आने वाला है, अच्छे से नोट्स बना लीजिए और आपके काम आएंगे वो नोट्स। सच बताएं 200 मार्क्स बहुत मायने रखते हैं, लोगों का एक एक मार्क्स से सिलेक्शन कटता है। फिर बाद में पछतावा ये होता है कि यार मैंने नोट्स बना लिए होते, प्रैक्टिस कर लिए होते तो बहुत अच्छा कर सकते थे। तो दोस्तों ठीक है, अगली बार जो भी हमारे हिंदी मीडियम के दोस्तों, कोशिश है कि हम हिंदी मीडियम में ज़रूर पढ़ाएंगे। तो बस इस वीडियो को अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करना, क्योंकि आपका फीडबैक मेरे लिए मायने रखता है, मैं सुधार करता हूँ, मैं भी आपकी तरह ही हूँ, मैं भी अभी एग्ज़ाम दे रहा हूँ, बस सीख रहा हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।